गेमिंग, जो कि YouTube का सबसे कॉम्पिटिटिव नीच है। एंड ये पता होने के बाद भी मैंने इसी नीच पे रेगुलरली 30 डेज तक shorts अपलोड किया, commonly called I tried YouTube shorts for 30 days। And बाकी चैलेंजेस की तरह मैं इस बार कॉपी पेस्ट बिल्कुल भी नहीं करने वाला, because ultimately channel का मेन गोल है चैनल को मोनेटाइज करना।
चल झूठे, शुक्र करो कि तुम्हारे लिए सारे वीडियो मैंने बना दिए।
तो ये है मेरा भाई जिसने इस चैनल के सारे वीडियोस में अपना वॉइस दिया है एंड इसके बदले इसने मुझसे काफ़ी सारे
ओए चुप, तुमने अब तक इसके लिए मुझे कुछ भी नहीं दिया है।
इस challenge में मेरा काफ़ी सिंपल सा काम था, जो कि था shorts को सही तरीके से अपलोड करना। एंड इस challenge का मेन गोल था चैनल मोनेटाइज करना। तो क्या मैं ऐसा कर भी पाऊंगा? बट मोनेटाइजेशन से पहले मुझे इन क्राइटेरिया को कंप्लीट करना होगा। सो is it possible कि मैं 30 दिन के अंदर youtube के सबसे कॉम्पिटेटिव निच गेमिंग में 30 दिन के अंदर 10 मिलियन व्यूज के साथ 1K subscriber complete करूँ? सो पहले ही दिन हम निकल गए अपने फ्रेंड के घर, जहाँ हमने 3 घंटे तक लगातार उसके पीसी के अंदर माइनक्राफ्ट खेला। अब मैंने इस challenge के लिए माइनक्राफ्ट को इसलिए चुना because Minecraft game काफी ट्रेंडिंग है एंड यही ट्रेंड हमारी काफी ज्यादा हेल्प करने वाला है इस कंपटीशन को बीट करने में। और उसके बाद हमने जो भी funny and best clips record किए थे, हम तीनों लग गए उन्हें एडिट करने में। ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए हमने डॉल्बी ऑन का यूज किया, ऑडियो एडिटिंग मैंने ऑडेसिटी का हेल्प से किया एंड वीडियो एडिटिंग के लिए मैंने हर बार की तरह यूज किया काइनमास्टर को। एंड इतना करने के बाद हमने एक ही दिन के अंदर टोटल 10 shorts रेडी कर लिया। नाउ बारी थी इन्हें अपलोड करने की। Now in shorts को अपलोड करने के लिए हमें चाहिए था एक चैनल। सो सबसे पहले हमने चैनल क्रिएट किया एंड वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई कर दिया। तो आज है इस challenge का दूसरा दिन एंड हमारा चैनल वेरीफाई हो चुका है। लेकिन मैंने हर एक shorts को एक ही दिन अपलोड करने के बजाय I decided to upload a short per day, ताकि YouTube को ये ना लगे कि हम स्पैम कर रहे हैं। सो 1 सितंबर को मैंने इस challenge का फर्स्ट शॉर्ट अपलोड कर दिया एंड एज एक्सपेक्टेड हर नए चैनल की तरह इस shorts ने पहले 24 आवर्स के अंदर सिर्फ और सिर्फ 60 व्यूज गेन किए एंड लकीली चैनल ने इसी के साथ एक सब्सक्राइबर भी गेन किया। एंड थोड़ा दिमाग लगाने के बाद पता चलता है ये सब्सक्राइबर कोई और नहीं बल्कि मेरा भाई था, जिसने अपने दूसरे अकाउंट से इस चैनल को सब्सक्राइब किया था। अब तक हमारे पास 30 shorts रेडी हो चुके थे एंड आज ही के दिन मैंने इस challenge का सुबह 10 बजे दूसरा shorts भी अपलोड कर दिया एंड देखते ही देखते पहले 24 घंटे के अंदर इस shorts ने 3K plus views gain किए, जिसकी वजह से चैनल के पहले शॉर्ट को भी काफी बूस्ट मिला एंड उसने भी 2K views को क्रॉस कर लिया। और ये सब इसलिए पॉसिबल हो पा रहा था because shorts का ऑडियंस रिटेंशन 90% से भी ऊपर था, जो कि काफी अच्छा। एंड इसी के साथ चैनल में सब्सक्राइबर्स भी बढ़ने लगे। सिर्फ और सिर्फ 2 दिन के अंदर चैनल ने 30 सब्सक्राइबर्स गेन कर लिए। एंड ये challenge खत्म होने के बाद मैंने एक काफी बड़ी गलती को नोटिस किया, जो मैं अगर ना करता तो सब्सक्राइबर्स काफी तेजी से बढ़ते। ये गलती क्या था इसके बारे में आगे बात करेंगे, बट उससे पहले let's move to fourth day. आज मैंने challenge का तीसरा shorts अपलोड कर दिया, जिस पर सिर्फ और सिर्फ 430 व्यूज आए, जो कि बाकी shorts के कंपैरिजन में काफी लो है। बट हमने इस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया because ये होना काफी कॉमन था। सो आज है challenge का पांचवा दिन एंड shorts अपलोड करने का चौथा दिन। अब क्योंकि पिछले shorts ने काफी बुरा परफॉर्म किया था, so I changed the upload timing. पहले जहां मैं अपने shorts को सुबह 10 बजे अपलोड करता था, वहीं आज मैंने अपने shorts को दोपहर 12 बजे अपलोड किया एंड जेन्युइनली shorts ने काफी अच्छा परफॉर्म किया। एंड अगेन फर्स्ट 24 आवर्स के अंदर shorts ने 3K plus views gain किए एंड अगले कुछ दिनों के अंदर ये व्यूज बढ़कर 6K तक पहुंच गए एंड यही सिलसिला अगले कुछ 6-7 दिनों तक चलता रहा।
आज है shorts का 11वां दिन एंड मैंने अगले 3 दिनों तक एक ही टाइटल पे 3 shorts back to back upload कर दिए, क्योंकि पहले shorts ने काफी अच्छा परफॉर्म किया। सो I thought कि बाकी दोनों shorts भी काफी अच्छा परफॉर्म करेंगे, बट ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। उन 3 में से 2 shorts ने तो ठीक ठाक परफॉर्म किया, बट एक shorts बिल्कुल ही फ्लॉप हो गया। एंड ये नोटिस करने के बाद मैंने अगले shorts का टाइटल चेंज कर दिया। अब जहाँ कुछ shorts ने तो काफी अच्छा परफॉर्म किया, क्रॉसिंग 20 के व्यूज, वहीं मोस्ट ऑफ the shorts ने काफी मॉडरेट परफॉर्म किया, गेनिंग 2 to 3 के व्यूज पर वीडियो। वहीं दूसरी ओर 4-5 shorts ने काफी बुरा परफॉर्म किया, इतना बुरा कि उन्होंने 1 के व्यूज भी क्रॉस नहीं किए। सो आज है challenge का आखिरी दिन। पिछले 30 दिनों से लगातार shorts वीडियो अपलोड करने के बाद रिजल्ट्स कुछ ऐसे रहे। पिछले 30 दिनों में चैनल ने 180 के व्यूज क्रॉस किए, जो कि एक नया और ओरिजिनल कंटेंट के हिसाब से काफी सही था। बट इसी के साथ सब्सक्राइबर सिर्फ और सिर्फ 743 गेन हो पाए। एंड I am sure अगर मैं वो गलती नहीं करता जिसके बारे में मैं पहले बात कर रहा था, तो इस चैनल के सब्सक्राइबर कब का 1K cross कर चुके होते। नाउ अब बात करते हैं उस मिस्टेक के बारे में। सो वो मिस्टेक था अवॉइडिंग CTA, यानी कि कॉल टू एक्शन। अब तक मैंने किसी भी shorts में ऑडियंस को ना ही चैनल सब्सक्राइब करने के लिए बोला और ना ही कोई भी सब्सक्राइब एनिमेशन का यूज किया। नाउ मैं इस गलती को सुधारना चाहता था, इसीलिए मैंने इस challenge को अगले 90 डेज के लिए एक्सटेंड कर दिया। एंड अगर तुम्हें जानना है कि उस 90 डेज में क्या हुआ तो इस वीडियो पे क्लिक करो, क्योंकि अगले 90 डेज में चैनल ने काफी तेजी से ग्रो किया एंड आज के टाइम उस चैनल में 10K+ subscribers हैं। Subscribe now.